हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shivcoachingclasses पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बच्चों यहाँ पर देखिए 11th क्लास का जो chemistry है उसका सेट ए है, और मैं आपको बता दूं कि यूट्यूब पे आप लोग लगभग वीडियो देख लेना, ऑब्जेक्टिव जितने भी बताया जाएगा वहाँ पे आपके आधे आध गलत मिलेंगे। लेकिन बच्चों हम लोग क्या करते हैं, हम स्पेशल रूप से पूरा एक एक आंसर एकदम मिलाकर आपको प्रोवाइड करते हैं। इसलिए यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। 11th क्लास के लिए स्पेशल चैनल है, ठीक है। इसके बाद भी आपका हेल्प होता रहेगा। बाकी आप लोग बताइएगा तो और सब्जेक्ट का भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। क्यों? क्योंकि यदि आपका एग्जाम हो भी गया है और यदि आप ऐसे क्वेश्चन गलत करेंगे, देखिए बहुत सारे बच्चे यहाँ पर गलत करते हैं। परमाणुओं के कक्षकों में, मतलब ये कक्षक होते हैं, जैसे मान लीजिए डी में 5 कक्षक हैं, इसमें जो इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम किसने दिया? तो भाई साहब इसको जो भरने का क्रम है हुंड साहब ने दिया था कि पहले एक एक इलेक्ट्रॉन भरा जाता है फिर युग्मन होता है। अब बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर आप बाहु मेरे मैसेज भी किए हैं कि सर ये वीडियो सही है कि नहीं है, तो आप लोग एक बार अच्छे तरीके से देखा करें। अब देखिए क्षैतिज खाने को क्या कहा जाता है? आवर्त, और ऊर्ध्वाधर खाने को वर्ग कहा जाता है। इसे बच्चे बोल रहे थे सर क्षैतिज खाने को वर्ग कहा जाता है। ऐसे प्रश्न, ठीक है, जो प्रोटॉन देता है वो अम्ल होता है, जो प्रोटॉन जितना जल्दी हाइड्रोजन त्यागेगा उतना ही प्रबल अम्ल होगा, तो प्रोटॉन दाता अम्ल कहलाता है, ये तो क्लियर है। यहाँ पर देखिए एम एन का ऑक्सीकरण संख्या प्लस सेवन आएगा, क्योंकि बच्चों पोटेशियम का एक हो जाएगा और ऑक्सीजन का 4 ऑक्सीजन और एक ऑक्सीजन का माइनस दो, और एम एन का एक्स बराबर आप जीरो करोगे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। आधुनिक आवर्त सारणी में पहले आवर्त में 2 तत्व हैं, दूसरे और तीसरे आवर्त में 8-8 तत्व हैं, ठीक है। दूसरे आवर्त में 8 तत्व पाए जाते हैं, ध्यान रखना, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए, पैराफिन एल्केन को कहा जाता है बच्चों, किसको कहा जाता है? एल्केन को कहा जाता है। इसके बाद रिक्त स्थान की पूर्ति करिए। रासायनिक अभिक्रिया जो क्रियाकारक कम मात्रा में उपस्थित रहकर उत्पाद के मात्रा को सीमित कर देता है वो सीमांत अभिकर्मक कहलाता है। बच्चों प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों न्यूक्लियॉन कहलाता है, जिसमें 5 इलेक्ट्रॉन होंगे बाह्यतम कोश में, ठीक है, वो आपके 15वें समूह का तत्व कहलाएगा, 15वें समूह का। इसके बाद अगला प्रश्न बच्चों, द्विध्रुव आघूर्ण की इकाई, ये क्वेश्चन नंबर 3 का तो आपका क्लियर हो गया, 15वें वर्ग का है। द्विध्रुव आघूर्ण की इकाई जो है कूलाम मीटर है, ये आपके क-, कक्षा 12वीं का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, थर्मस फ्लास्क किसका उदाहरण है? एक, अ, रुद्धोष्म प्रक्रम का एक विलगित निकाय का उदाहरण है, ठीक है, याद रखिएगा। ये वाला आप लोगों को थोड़ा सा देखना है कि कार्बनिक यौगिक में उपस्थित नाइट्रोजन, सल्फर, हाइड्रोजन तथा फास्फोरस की पहचान। देखिए नाइट्रोजन 3 बंध बनाता है, ठीक है, चल सल्फर जो आपका बच्चों हाइड्रोजन 1 बंध बनाएगा, फास्फोरस यानी ये भी 3 बंध बनाने की क्षमता रखता है। तो एक प्रकार से इसका परीक्षण के द्वारा की जाती है, ऐसा नहीं है कि आसानी से हो जाए। कभी-कभी आपको मिल जाएगा कि बंध के द्वारा कि इनका हम किस किस प्रकार से बंध बनाएंगे उसके आधार पर पहचान कर सकते हैं, लेकिन मुख्य रूप से इसका परीक्षण होगा, इसलिए इसको मैं थोड़ा सा सस्पेंस में रखता हूं। इसका आंसर क्या है आप लोग इसको थोड़ा सा बताना, जो भी आप लोग बताओगे कमेंट बॉक्स में, या कि मैं जब इसका क्लियर कर लूंगा तो कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा। एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन एरीन होता है बच्चों। समपरमाणविक में ऑक्सीकरण संख्या शून्य होगा। सोलहवें समूह बाह्यतम कोश में पी में चार और एन एस में दो। तंत्र का मापन भैया यहाँ पर एंट्रॉपी हो जाएगा। हाइड्रोजन का स्पेक्ट्रम रेखीय होता है। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न क्रमांक आपका बच्चों चौथा है। एक किलोग्राम उपस्थित मोलों की संख्या को मोललता कहा जाता है, बिल्कुल सत्य है। किसी भी कोष में इलेक्ट्रॉन केवल आठ होते नहीं, किसी भी कोष की बात की जाए, बाह्यतम कोष का स्तर ठीक है। मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड विभव का मान शून्य होता है, इसलिए गलत हो जाएगा। किसी धातु के क्षण पर ऑक्सीकरण कैथोड पर अपचयन होता है, इसलिए गलत है। जो गुण निकाय में उपस्थित पदार्थ की मात्रा पर निर्भर करता है वो विस्तीर्ण गुण कहलाता है। ठीक है, आगे देखिए। अच्छा, यहाँ पर विस्तीर्ण गुण पूछा है कि भाई साहब जो गुण निकाय के उपस्थित मात्रा पर निर्भर करते उसे हम विस्तीर्ण गुण कहते हैं। ठीक है, तो इसका आप देख लेना। बाकी पदार्थ का एसआई मात्रक क्या होता है? पदार्थ का एसआई मात्रक पदार्थ, ठीक है, वैसे आप पदार्थ की मात्रा का मोल होता है, क्या होता है? मोल। ठीक है, ये पदार्थ की मात्रा द्रव्यमान का मात्रा किलो हुआ, लेकिन पदार्थ की मात्रा कैसा मात्रक मोल, इसलिए आपका ये गलत हो गया। ठीक, चलिए भाई ये कंप्लीट हो गया। आगे देखिए अगला नंबर, के डब्ल्यू का किलोवाट होता है पूरा नाम। कार्बनिक यौगिक में संरचनाओं को रेखाओं द्वारा निरूपित करना रेखीय संरचना कहलाता है, यानी उसके संरचनात्मक सूत्र को व्यक्त करता है, संरचना सूत्र जिसे बोलते हैं। आक्रमणकारी अभिकर्मक के उपस्थित पाई इलेक्ट्रॉन युग्म का विस्थापन, आप लोग इसको बताना, पाई इलेक्ट्रॉन युग्म का विस्थापन, जब इलेक्ट्रॉन युग्म ही विस्थापित हो जाता है तो क्या कहला जाता है? तो मेरे हिसाब से इसका हो जाएगा इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव। याद रखिएगा, इलेक्ट्रॉन में पाई युग्म का विस्थापन हो जाना भाई साहब इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव कहलाता है। कमरे के ताप पर पानी का ठंडा होना चक्रीय प्रक्रम का उदाहरण है। प्रभावी नाभिकीय आवेश क्या है? किसी भी परमाणु के बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन पर नाभिक द्वारा जो बल लगाया जाता है वही उसका प्रभावी नाभिकीय आवेश होता है। एन एच थ्री, हाँ कंप्लीट हो गया। फिर इसके बाद प्रश्न है बच्चों यहाँ से, एन एच थ्री लुईस क्षारक है क्यों? यहाँ पर आ, यहाँ पर और द्रव्यमान संरक्षण का नियम, स्थिर अनुपात का नियम, ये सारे हमने क्वेश्चन भी कराए हैं, हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा, आप लोग कर लेना। और भी यदि आप चाहोगे तो फिजिक्स का भी अपलोड कर दूंगा बच्चों, ठीक है, यदि आप लोगों का डिमांड रहेगा तो ऑलरेडी मैं आपको वीडियोस प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, तो यदि पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर लें बच्चों। जय हिंद, वंदे मातरम।